दोस्तों, आज के वीडियो में आपको एक ऐसा यानी मैं judge के बारे में, एक फैसले के बारे में बताऊंगा कि वर्तमान में जैसे मान लो बलात्कारियों को रिहा किया जा रहा है, हत्यारों को रिहा किया जा रहा है, तो लोग जजों के फैसले पर यानी सवाल उठाते हैं। लेकिन आज की जो कहानी है वो बिल्कुल अलग है और judge का एक ऐसा रूप आपको बता रहा हूं कि जो यानी वास्तव में सराहने लायक है, ताली बजाने लायक है। वाकया जो है वो bihar के जहानाबाद का है, शनिवार का वाकया है, मतलब कल की कहानी है। bihar के जहानाबाद में एक लोक अदालत का यानी गठन किया गया था, लोक अदालत चल रही थी। तभी judge Rakesh Kumar सिंह के सामने एक फैसला आता है, एक मुक यानी मुकदमा आता है कि एक किसान जो था गरीब, उसके ऊपर यानी बैंक अधिकारियों ने उस पर लोन लेने का यानी एक मुकदमा लगा रखा था कि इस यानी किसान ने लोन लिया था लेकिन कर्ज नहीं चुका पाया वो किसान। आज से 18 साल पहले राजेंद्र तिवारी ने यानी अपनी बेटी की शादी के लिए किसान क्रेडिट कार्ड के माध्यम से ऋण लिया था, लेकिन वो इतना गरीब था कि 18 सालों तक वह उस कर्ज को यानी चुका नहीं पाया, जिसकी वजह से मामला जो है लोक अदालत में चला गया। उसके बाद में जब judge साहब ने राजेंद्र तिवारी जी से यह पूछा कि क्या मामला है, तो किसान जो है राजेंद्र तिवारी बुजुर्ग थे और फपक फपक कर रो पड़े और उन्होंने यह बताया कि judge साहब टोटल अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये मेरे यानी अभी बाकी है, बाकी का जो ब्याज था वो बैंक ने माफ़ कर दिया, लेकिन अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपये मैं चुका नहीं पाऊँगा, मेरे पास सिर्फ आठ हज़ार रुपये हैं। और उसके बाद में उसका रोना और देख करके यानी judge जो थे राकेश कुमार जी, उनका दिल जो है वह पसीज गया और उन्होंने तुरंत हाँ देखा, आव देखा ना ताव देखा और बैंक अधिकारियों को यह बोला कि आप जो हैं आठ हज़ार रुपये इनसे ले लीजिए और बाकी जो हैं अपनी पॉकेट से दस हज़ार छः सौ रुपये निकाल करके बैंक अधिकारियों को दे दिए और एक किसान को यानी ऋण से मुक्ति दिलाने के इस नायाब फैसले की चारों तरफ जो है प्रशंसा हो रही है। आसपास में जब यह खबर फैली तो सभी लोग judge साहब के इस यानी निर्णय को देख करके भौचक्के भी रह गए और खुशी भी हुई कि हमारे समाज में ऐसे बहुत से लोग हैं। और राजेंद्र तिवारी जी, उनकी तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। और इसके बीच में एक और शख्स भी था, एक judge साहब ने दस हज़ार छः सौ रुपये अपनी पॉकेट से दिए थे, लेकिन जब राजेंद्र तिवारी कोर्ट परिसर में आए थे तो उन्हीं के गांव के एक आदमी ने भी तीन हजार रुपये की सहायता की थी और राजेंद्र तिवारी जी की जेब से जो पाँच हज़ार रुपये उन्होंने इकट्ठे किए थे वो पाँच हज़ार रुपये लगे। बाकी जो तेरह हज़ार छः सौ रुपये थे वो दस हज़ार छः सौ रुपये जज साहब ने दिए और तीन हज़ार उनके गांव के ही एक युवक ने दिए थे। दोस्तों, ये वीडियो जो है ना, यह खबर जो है वो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाती है कि वर्तमान समय में हम जो बहुत से मुद्दों पर बहस करते हैं, बहुत से फालतू मुद्दों पर बहस करते हैं, लेकिन जब ऐसी गरीबी, ऐसी लाचारी, जब यानी देश में बड़े-बड़े लोग जो हैं बैंक का पैसा ले करके विदेश चले जाते हैं, हजारों करोड़ रुपए, उनका हम कुछ नहीं कर पाते। लेकिन एक छोटा सा किसान जो था, गरीब किसान जिसने अपने बेटी की शादी के लिए कर्ज लिया था और आज 18 साल से बैंक जो है उसके खिलाफ कोर्ट चला जाता है, उसको कोर्ट में घसीटा जाता है। अब आप सोचिए कि अगर judge Rakesh Kumar सिंह जैसा कोई जज नहीं होता और कानून की दृष्टि से अगर वो चलता तो हो सकता था राजेंद्र तिवारी जी की जमीन जो थी वो भी नीलाम हो सकती थी, क्योंकि जो शख्स 18 साल से अठारह हजार छः सौ रुपये नहीं चुका पाया था तो वो कल कैसे चुका देता। तो ऐसी बातों पर अगर हम यानी इंसानियत की दृष्टि से देखा जाए तो यह बहुत ही अच्छी खबर है, लेकिन अगर सरकार की दृष्टि से और कानून की दृष्टि से अगर देखा जाए तो गरीबों का मसीहा कौन है, यह सोचने वाली बात है। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएंगे कमेंट बॉक्स में, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।